नमस्कार दोस्तों, ये एक फीमेल पाम है और ये विदेश में रह रहे भारतीय पाम है और इनकी वर्तमान आयु 27 इयर्स है। इस हाथ को देखें तो ये सफलता वाला हाथ भी है, पर बीच बीच में रुकावटें भी इनको फेस करनी पड़ेगी। एक चीज़ तो ये, सेकंड चीज़ है कि इनकी इतनी सारी रेखाएं हैं वहाँ पर कि कौन सी शादी की है और कौन सी राहु रेखा है, उसमें जजमेंट लेने में कहीं ना कहीं गलतियाँ हो रही है। मैंने बहुत कोशिश की, फिर भी किसी न किसी नतीजे पे ज़रूर पहुंचाऊं, मैं वो लाइन भी दिखाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर एक धनुषाकार शेप बन रहा है, तो ऐसे लोग समझदार होते हैं और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। ये पाम रेक्टेंगल और स्क्वायरिश दोनों है, तो सेल्स और मार्केटिंग में भी काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं और चौड़ाई होती है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं हिम्मती स्वभाव का भी होता है। हिम्मती तो नहीं, मेहनती इंसान होता है, तो ये प्लस पॉइंट भी है इनके हाथ में। इनका सबसे बेस्ट पार्ट है हाथ का अंगूठा। इतना अच्छा अंगूठा एक अच्छे व्यक्तित्व की निशानी है। काफ़ी स्ट्रांग व्यक्तित्व होगा, कार्य के प्रति अच्छी खासी जिद होती है जब इस तरह की फैलेंज होती है अंगूठे की। और सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वो चुप रहे। और ये साइज भी काफ़ी उत्तम है और लॉजिक भी अच्छी यूज़ कर पाते हैं क्योंकि एवरेज से ज़्यादा बड़ा है, तो ये एडवांटेज भी इनके हाथ में है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहेगी और फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं। ये फैलेंज सारे सपाट है, प्रेस किए हुए कपड़े की तरह, तो ऐसे लोग बिजनेस माइंडेड होते हैं। और थोड़े से फैलेंज बड़े हैं तो थोड़ी सी एनालिटिकल पर्सनालिटी भी होंगे। यहाँ पर ये उंगली फर्स्ट फैलेंज के ऊपर तक पहुंच रही है, आ, गुरु की उंगली से बड़ी है, तो व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का होता है। कैसा भी समय जाता हो जीवन का आनंद भी लेता है और जेब में पचास हजार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते हैं। ये उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और जिस व्यक्ति का ये उंगली और अंगूठा इतना अच्छा हो तो ऐसे लोगों को बेसिक सफलता बहुत आसानी से प्राप्त होती है। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं, कलर किए हुए पर ही चलते हैं, यानी ज़्यादा आसान रहेगा।
बुध पर्वत पर ये स्क्वायर साइन दिख रही है। ये व्यक्ति को कहीं ना कहीं, मैं ये पिंक कलर है तो मैं वाइट कलर ही यूज़ करता हूँ। जब ये स्क्वायर बनते हैं यहाँ पर तो ऐसे लोगों की रक्षा होती है, चाहे हर जगह कोई भी सब्जेक्ट होगा उस जगह पर इनकी रक्षा होगी। और बहुत सारी लाइन है और बुध पर्वत भी अच्छा है तो व्यक्ति स्पष्ट वक्ता होता है। सेकंड चीज, दो चार भाषाओं का जानकार होता है, वाणी एकदम मीठी होती है और शहद की तरह। ये सारे गुण व्यक्ति को बुध पर्वत से मिलते हैं और बिजनेस सेंस बहुत ज़्यादा होता है। अब इनके सन माउंट पर देखें तो एक फिश साइन यहाँ पर है इनके, एक यहाँ पर है, दो, एक यहाँ पर भी है, एक यहाँ पर भी है, इस जगह पर भी है, इतना छोटा कर्सर नहीं चलता, और एक यहाँ पर है। तो ये एक तरह से लकी पाम है, क्योंकि ऐसे लोग जन्म लेते ही परिवार संपन्न बनता है और ये व्यक्ति को ज़्यादा पैसा देती है। तो इस तरह की साइनें इनके हाथ में है। और एक फोटोग्राफ है इनका, उस पर भी चलते हैं, उसमें कुछ और दिख जाए तो। बस यही दिख रही है। ये एक और है अंदर की तरफ, फिश के अंदर फिश है, एक यहाँ पर भी है। तो ये काफ़ी प्लस पॉइंट है। हाँ, बहुत बड़ी साइन तो नहीं है। मैंने दो दिन पहले इनके फ्रेंड का मैंने एनालिसिस किया था, उनके अंदर थोड़ी सी बड़ी, थोड़ी नहीं अच्छी खासी बड़ी साइन थी, पर इनकी इतनी बड़ी नहीं है, पर फिर भी है। तो ये एक ग्रोथ वाली चीज़ ही है। पैसे के मामले में व्यक्ति को अच्छी सहूलियत मिलती है। एक लाइन ऐसी है जो यहाँ से निकल रही है और जुपिटर की ओर जा रही है। इस तरह की लाइन व्यक्ति को बड़े-बड़े लोग ऐसे लोगों के संपर्क में आते हैं और ये भी सफलता दिलाती है। इसको कम आंकने की जरूरत नहीं है, इसमें भी काफ़ी प्लस पॉइंट रहता है। बड़े बड़े लोग जीवन में संपर्क में आते हैं जब इस तरह की लाइन होती है, तो ये एक एडवांटेज है इनके पास। और एक दो लाइनें जब होती है तो व्यक्ति मल्टी टैलेंटेड भी होता है। और यहाँ पर थोड़ी सी यश वाली साइन भी है, बहुत बड़ी तो नहीं है, पर ये भी व्यक्ति को यश दिलाएगी, यानी फेम दिलाएगी। अब शनि पर्वत एकदम फ्लैट है, आलस क्या होता है व्यक्ति को पता ही नहीं होता, ये एक एडवांटेज रहता है। और यहाँ पर स्क्वायर साइनें दिख रही है, ये व्यक्ति को पुश्तैनी जमीन जायदाद की ओर इशारा जाता है व्यक्ति का, और ये साइन व्यक्ति को धर्म के प्रति अलग नजरिया देती है। ये किसी को बता भी नहीं पाते और किसी को बता दिया तो सामने वाले को समझ भी नहीं आता, वो नजरिया रहता है इनका। मेरे हिसाब से ये जुपिटर माउंट काफ़ी अच्छा है, तो पारिवारिक और सांसारिक सुख ऐसे लोगों को अच्छा मिलता है, उसमें कोई दो राय नहीं। अगर ये क्रॉस बना हुआ है, बचपन में जोर से एक बार सर पर लगा होगा और थोड़ा थोड़ा सर दर्द का प्रॉब्लम रहता होगा, तो हस्बैंड के साथ ट्यूनिंग ऐसे लोगों की काफ़ी उत्तम रहती है। और एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार, ये मल्टीपल इनकम की ओर इशारा जाता है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाएगा। जरूरी नहीं कि व्यक्ति palmistry या एस्ट्रोलॉजी में जाए, कोई टैरो में भी इंटरेस्ट रखता है, कोई आ, जो न्यूमरोलॉजी होती है उसमें भी इंटरेस्ट लगता है, किसी भी तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। धार्मिकता देती है, मल्टीपल इनकम देती है, मिस्ट्री साइंस में ध्यान देती है, और चौथी चीज़ सेवाभावी होते हैं। तो ये चारों गुण इनमें रहेंगे। और जुपिटर माउंट काफ़ी अच्छा है, तो खाने के भी शौकीन होंगे, खाना अच्छा बनेगा, जो भी कार्य करेंगे बड़े स्तर का करेंगे, और जीवन में दबदबा भी मिलेगा, यानी स्टेटस भी मिलेगा। तो ये सारा एडवांटेज इनके हाथ में है। अंदरूनी मंगल पर थोड़ी सी लाइनें ज़्यादा दिख रही है, पर ये विदेश में है, वहाँ पर इस तरह की चीज़ें मिलेगी कि नहीं मुझे मालूम नहीं। भोलेनाथ का मंदिर मिले तो अच्छी बात है, नहीं तो मेडिटेशन करे तो ये चिंता रेखा है, अगर ज़्यादा बढ़ जाती है तो डिप्रेशन का शिकार बनता है व्यक्ति। तो ये एक माइनस पॉइंट इनके हाथ में मुझे शो हो रहा है, जो कहीं ना कहीं इनको मेडिटेशन की ओर ले जाना चाहिए। और थोड़ा सा अंदरूनी मंगल इतना मजबूत नहीं है तो शारीरिक ऊर्जा मध्यम टाइप की रहेगी। भारी मंगल अच्छा है, तो जब किसी से मिलेंगे तो एनर्जी के साथ मिलेंगे, पर उतना भी अच्छा नहीं, यानी बहुत एनर्जी के साथ मिले इस तरह का भी नहीं है, मध्यम टाइप का है। किसी से बहुत एनर्जी और किसी से सेफ्टी लेकर चलना।
यहाँ पर देखें, चंद्र पर्वत पर एक क्रॉस साइन बनती है। ये व्यक्ति को जीवन के प्रति भय पैदा करती है, डर लगता है, आज हम जहाँ पर है वहाँ से नीचे गिर गए तो इस तरह का भय सताता है व्यक्ति को। और ये एक एडिक्शन लाइन है, व्यक्ति एक दो घंटा काम करता है, उसके बाद उसे कोई ना कोई गैप लेने की जरूरत पड़ती है, उसे खालीपन का एहसास होता है। कोई चाय पीता है, कोई कॉफ़ी पीता है, कोई सिगरेट पीता है, कोई धर्म का सहारा लेता है, कोई कामुकता का सहारा लेता है, कोई ना कोई सहारा जरूर लेता है व्यक्ति। एक दो घंटा काम करने के बाद उसे खालीपन लगता है। तो ये वस्तु भी है इनके हाथ में। यहाँ पर ये जो स्टार बन रहा है, ये इनको जीवन में अचानक धन लाभ, जो बड़े स्तर के अचानक धन लाभ होते हैं वो इनको जीवन में मिलेंगे। मैं तो इनको सलाह दूंगा, बहुत बड़ा अमाउंट तो नहीं, पर थोड़े थोड़े अमाउंट में आप ऑलवेज जिस देश में रह रहे हो वहाँ लॉटरी का चलन होता है, हमारे भारत में नहीं है, तो आप लॉटरी की टिकट लेते रहिए। जीवन में छः से सात बार आपको अचानक वाले बड़े बड़े धन लाभ होने के चांसेस है आपके जीवन में, क्योंकि ये काफ़ी उत्तम तरह का स्टार है आपके यहाँ पर। तो मैं आपको सामने से सलाह दे रहा हूँ, जो ये गलत सलाह है पर फिर भी मैं दे रहा हूँ, क्योंकि ये इस तरह की चीज़ है। हाँ, मनी ट्रायंगल चाहिए वैसा नहीं है, पर ऐसे लोगों को ज़रूरत भी नहीं होती जिनके हाथ में फिश साइन होती है। है ज़रूर, पर दो तीन लाइनों से मिलकर बन रहा है। और न भी हो तो कोई एक बार जब फिश साइन आ जाती है सन माउंट पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आता। और चंद्र पर्वत अच्छा है, और साथ में ये सारी रेखा विदेश सेटलमेंट की ओर ही इशारा जा रहा है। और चंद्र पर्वत अच्छा होता है तो अच्छा परचेसर होता है, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी चीज़ें अच्छी लगती है, विदेश से संबंध आता है जो आ चुका है, प्लस नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। तो ये सारा एडवांटेज व्यक्ति को मिलता है। शुक्र पर्वत पर मुझे थोड़ी बारीक लाइनें ज़्यादा दिख रही है, मैं इसका उपाय दे दूंगा, क्योंकि ये लाइनें कहीं ना कहीं ऐसा लगता है जैसे किसी ने जकड़ के रखा हो, लोहे की जंजीरों से पैर बांध के रखे हो, इस तरह की फीलिंग आती है। मैं इसका उपाय दे दूंगा, पूजा का उपाय, सिंपल उपाय है। और ये लाइनें निकलते भी दिखेगी आपको, जब वो उपाय करोगे तो ये लाइनें निकल भी जाती है और काफ़ी रिलैक्स फील होगा आपको लाइफ में। और ये लाइन जब इस तरह से घूमती है तो पारिवारिक सोच वाला इंसान होता है, कहीं बाहर भी गया तो दो पांच बार घर में फ़ोन करेगा, परिवार के प्रत्येक व्यक्ति से टच रखता है। तो ये सारा एडवांटेज आपके हाथ में है। एक यहाँ पर ट्रायंगल भी बन रहा है, तो ये व्यक्ति को या तो कवि बनाता है या विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जाता है।
अब आपकी हृदय रेखा, हृदय रेखा में दोनों के बीच में गैप कम है, तो ये जब गैप कम होता है तो किसी न किसी को पूछकर जीवन में निर्णय लेते। अब वो या तो दोस्त हो सकता है या कोई परिवार का व्यक्ति हो सकता है, तो ये एक वस्तु है। सेकंड, यहाँ पर स्पेस ज़्यादा हो तो भी व्यक्ति आम लोगों से कई गुना ज़्यादा धनी होता है। ये स्पेस भी ज़्यादा धनी बनाता है व्यक्ति को। और ये रेखा जब शनि पर्वत से निकलती है तो तीन ही तरह के गुण होते हैं। एक, सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना, उसकी तरफ ध्यान जाता है। सेकंड चीज कामुक भावना, और तीसरी चीज व्यक्ति कभी-कभी फिजिकल बनता है, यानी हाथ पैर उठाता है। तो ये एक तीनों चीज़ों वाली ये हृदय रेखा है। हृदय रेखा काफ़ी उत्तम है, तो जीवन का आनंद काफ़ी अच्छा, अच्छी तरह से ले पाओगे। हाँ, इस एज में आने के बाद झंझटें बढ़ जाएगी, यानी पारिवारिक जिम्मेदारी कहो या जो भी कहो, ये लगभग पचपन के आसपास से लेकर फिर किसी और के लिए जियोगे, इस तरह की स्थिति रहेगी। और उसके पहले तक आप बहुत आनंद से जीवन अपना जी पाओगे। और एक दो फ्लट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और ये लाइन है व्यक्ति के माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में होती है। अब आपकी माइंड लाइन में गैप है। जब गैप होता है तो व्यक्ति जिद्दी होता है, किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद नहीं आता। पर सबसे अच्छी खासियत होती है, ये लोग जब परिवार के किसी व्यक्ति को जरूरत गिरती है तो सबसे पहले ये लोग खड़े रहते हैं, अपनी जिम्मेदारियों से कभी भागते नहीं। तो ये भी एडवांटेज है इनके हाथ में। और ये लाइन जब जुपिटर से निकलती है तो व्यक्ति की महत्वाकांक्षा शो करती है। और माइंड लाइन पर यहाँ तक कहीं ना कहीं सेकेंडरी लाइनें चली रही है। जब इस तरह की लाइनें चलती है तो ये कहीं ना कहीं प्रेशर बना रहता है जीवन में, और ये लगभग 52 की एज तक आपको जीवन में प्रेशर बना रहेगा, किसी ना किसी तरह का प्रेशर जरूर रहेगा आपके। और थोड़ी सी लाइन वेवी है तो निर्णयों में कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव जीवन में आता रहेगा, दबाव आता रहेगा आपके जीवन में। जब ऊपर होगी तो भी दबाव आएगा, जब नीचे लाइन आएगी तो भी दबाव आएगा। कहीं ना कहीं आपकी राहु रेखाएं भी दिख रही है, तो जितना अच्छा दिख रहा है वहां पर कहीं ना कहीं अंदर से आपको पेन भी फील होगा, चाहे वो नेगेटिविटी राहु रेखा से हो, चाहे माइंड लाइन के वेवलिंग से हो, कहीं ना कहीं दबाव आपके जीवन में रहेगा, रहेगा, रहेगा। और उसके बाद अच्छी खासी उत्तम होके चल रही है। और यहाँ पर एक अच्छी सी फिश साइन है, तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं जीवन में, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा शार्प। इनको आप बातों से कभी जीत नहीं पाओगे, इनकी माइंड से कभी जीत नहीं पाओगे। चंचल, तुरंत जवाब मिलेगा आपको और विथ लॉजिक के साथ मिलेगा। इतने अच्छी शार्पनेस होती है माइंड की। तो ये सारे एडवांटेज इनके हाथ में है। तो प्लस और माइनस साथ साथ में है। अब इनकी जो लाइन है, मुझे 24 के आसपास इनके जीवन में इलू इलू हुआ होगा ऐसा लग रहा है, और उसके पहले भी एक लाइन जॉइंट होते हुए दिख रही है। उसके बाद एक 25 के आसपास ऑफशूट है, हो सकता है कोई डिग्री मिली हो इनको। उसके बाद ये 26 के आसपास एक छोटी सी रेखा काट रही है। अगर ये रेखा यहाँ जॉइंट होती होगी तो इस जीवन में भी कोई ना कोई आया होगा, दस्तक दिया होगा, नहीं तो इसे राहु रेखा आप पकड़ सकते हो। 26 के बाद एक 27 में छोटी सी राहु रेखा है। उसके बाद 29 में ये जो रेखा है, ये अगर जॉइंट होती है तो ये शादी कराएगी, पर मेरे हिसाब से ये शादी वाली लाइन नहीं है, ये कहीं ना कहीं राहु रेखा है, क्योंकि मैं दूसरे फोटोग्राफ में भी देख चुका हूँ। पर बहुत बार ये इस तरह का गैप में पता नहीं चलता। अगर ये लाइन जॉइंट होती होगी तो ये इस पीरियड में इनकी शादी हो जाएगी 29 में। अगर ये नहीं होती तो यहाँ पर एक 30 के आसपास ऑफशूट है, तो कोई ना कोई फैसिलिटी, आ, कोई अच्छी वस्तु भी इनके जीवन में आएगी। और उसके बाद ये जो लाइन है ये 100% शादी वाली लाइन है, 32 के आसपास। और ये दूसरे फोटोग्राफ में भी मैं देख चुका हूँ, ये यहाँ पर भी शो हो रही है। ये कहीं ना कहीं ये लाइन इनके जीवन में सेनाई बजाएगी। यानी ये अगर इस लाइन को पकड़े तो ये हो गई 24, 24 और 8 32, 32 के आसपास इनके जीवन में ये चांस दिख रहे। ये मेरी ओर से मैक्सिमम प्रयास किया मैंने ये लाइन को ढूंढने के लिए। उसके बाद 33 में ऑफशूट है, तो कोई ना कोई बेनिफिट भी मिलेगी इनको। उसके बाद और यहाँ पर छोटी सी राहु रेखा भी है 33 में। फिर 34 में राहु रेखा है, फिर 36 में राहु रेखा है और 38 में थोड़ी सी बड़ी राहु रेखा है। उसके बाद 40 में है, उसके बाद 40 के बाद 42 में एक राहु रेखा है और एक कोई ना कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ होगी और एक ऑफशूट भी है। उसके बाद 43 में एक राहु रेखा है और एक 46 में भी राहु रेखा है, आ, ऑफशूट है।
एक 48 में राहु रेखा है और एक 49 में ऑफशूट है। तो ये सारी चीज़ें इनके हाथ में है। तो यहाँ तक मैं वापस रिपीट कर देता हूँ क्योंकि इतनी बारीक रेखा है। 24 में इलू इलू, 25 में ऑफशूट, 26 में या तो राहु रेखा या इलू इलू, 27 में ऑफशूट, राहु रेखा सॉरी, 29 में राहु रेखा या शादी के चांसेस पर 100 परसेंट नहीं, 30 में ऑफशूट, 31 में एक छोटी सी राहु रेखा, 32 में शादी, 33 में राहु रेखा भी है प्लस ऑफशूट भी है, 34 में राहु रेखा, 36 में राहु रेखा, 38 में राहु रेखा थोड़ी सी बड़ी है, 40 में आधी है, 42 में ऑफशूट भी है और नियर एंड डियरर की डेथ भी है, 43 में राहु रेखा, 46 में ऑफशूट भी है और राहु रेखा भी है, और 48 में राहु रेखा और 49 में ऑफशूट। इतनी सारी चीज़ें इनके हाथ में चल रही है। तो केवल राहु रेखाएं भी नहीं है, साथ साथ में ऑफशूट भी है। तो प्लस माइनस इनके जीवन में चलता रहेगा। राहु रेखाएं फिश साइन वालों का ज़्यादा ले नहीं पाती, पर नेगेटिव फीलिंग देती है। महिलाओं को खासकर इसमें ध्यान देना होता है। जब राहु रेखा होती है तो वो बाहर अपनी नेगेटिविटी नहीं निकाल पाती, तो उनके लिए आसान हथियार होता है उनका हस्बैंड। उस समय जीवन में परिवार में क्लैश होते हुए देखा है। मेरे पास ऐसे कई कपल आते हैं जो पेन उठा रहे होते हैं अपने रिलेशन में, और उस व्यक्ति में अगर देखे तो महिला के हाथ में राहु रेखा कटी होती है। तो मैं पहला अगर कोई पेन वाला आता है व्यक्ति तो उसका जुपिटर माउंट देखता हूँ, और जुपिटर माउंट अच्छा दिखता है तो सबसे पहले पूछता हूँ कि ये इसी साल आपके साथ हो रहा है कि पहले भी हुआ है। तो वो लोग कहते हैं कि अभी इसी साल हो रहा है, तो वो राहु रेखा का ही कारण होता है, दूसरा कोई नहीं। वो जैसे ही पूरी होती है जीवन वापस हाथ में हाथ डाल के घूमते रहते हैं। तो ये एक खास ध्यान रखना है आपको। जब राहु रेखा आएगी आपको छोटा मोटा कोई ना कोई आर्थिक नुकसान होगा, ऑफशूट आएगा तो बहुत बड़ी बेनिफिट मिलेगी, क्योंकि ऑफशूट भी साथ साथ में कई चल रहे हैं। मैंने कितनों की तो उम्र एज भी नहीं बताई है, पर बहुत सारे ऑफशूट है। तो नेगेटिव के साथ साथ पॉजिटिविटी भी बहुत है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। राहु रेखा अगर दो लाख पाँच लाख लेगी तो ऑफशूट आपको पच्चीस लाख देगी, इतने सारे ऑफशूट है। तो ऐसे देखा जाए तो काफ़ी पॉजिटिव पाम है ये, कोई नेगेटिव नहीं है, बहुत सारे ऑफशूट है। तो बुराई के सामने अच्छाई बहुत ज़्यादा है, तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। खाली स्वभाव के अंदर केयर करना बस। जब राहु रेखा है तो मौन हो जाना, नेगेटिविटी को निकालने की घर में कोशिश मत करना, बस इतना ध्यान रखना। बाकी बहुत सारे ऑफशूट है।
और ये केवल एक जो बारीक रेखा है, इसका आप इलाज कर लेना, काफ़ी उत्तम पाम है। अब आपकी धन रेखा को देखें तो धन रेखा इस फोटोग्राफ में बहुत अच्छी तरह से दिख रही है। धन रेखा पर एक भी प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, छोटे मोटे कट कभी लगेंगे तो ऐसे कोई बड़े कट भी नहीं लग रहे। ये भी है कट, खाली एक कट उम्र 41 के आसपास थोड़ा सा बड़ा दिख रहा है, 40 के आसपास। और मैंने वो एक राहु रेखा बताई भी है 40 के आसपास। ये एक आपको पेन देगी और एक कट 55 के आसपास है, उसके अलावा कोई मेजर कट आपके हाथ में नहीं है। ये कोई ना कोई खर्च दिखा रही है, ये खर्च होगा आपके लगभग 26 के आसपास जो हो चुका होगा आपके जीवन में। तो काफ़ी उत्तम पाम है, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं, ना आपकी कोई रेखा डिस्टर्ब है ना कुछ भी है। अच्छी खासी धन रेखा, हाँ पतली धन रेखा है, पैसा ज़्यादा देगी पर आपको सुबह से लेके रात तक मेहनत कराएगी। ये एक माइनस पॉइंट आपके जीवन में रहेगा, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट आपके जीवन में नहीं है। तो काफ़ी अच्छा पाम है मेरे हिसाब से, उत्तम पाम है, बहुत अच्छा विकास अपने जीवन में करोगे। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।